नमस्कार आप सभी का एक बार फिर से बहुत-बहुत थिर्दे से स्वागत है और अभिनदन है इस समय बहुत ऐसी स्थिते में चल रहे हैं कि उनके उपर सबसे बड़ा सवाल इससे में चल रहा है कि परिच्छाए लाबाद विस्विद्याले के किस मोड पर होंगी उनकी पर सद्विजन यह पूछते हैं कि नहीं कि मैं रहुतित हैं कि मैं चल देना 在 रह रहा है तो 14 से सारे महाविद्याले भी खुल रहे हैं और जो एक्जाम की जो अपडेट है जो आपके पेपर की सूचना है वो भी मैं आपको बता रहा हूं तो सारे कॉलेज और सारे केमपस सब की लिए फॉलो होगा तो बहुत ध्यान से सुनिएगा एक बहुत बड़ी अपडेट आ परिशंचालित होंगी जो 2nd year की विद्यारती और 3rd year की विद्यारती है प्रथम वर्स वाले परेसान नहों उनकी परिच्छाएं अभी कम से कम 4 महिने तो नहीं होंगी जो 1st year वाले हैं उनका 4 महिने का कम सत्र चलेगा तो 1st year वाली एक्जाम पर पहली बात आप चिंदा न मिल रहा हूं आप के लिए जो बेहतर हो पा रहा है मैं वो करने का प्रयास कर रहा हूं साथी साथ आप सब के साथ हरेक स्थिती परिस्तिते में खड़ा हूं बाते हो रही है चर्चाय लगातान चल रही है निवेदन किया जा रहा है साथी साथ उनको ये भी कहा जा रहा है क कि हम चात्र जो समुधाय हैं एक बड़ी मॉब की हित में आप निर्णे लीज़े जिससे कि किसी भी चात्र का नुकसान ना हो एक्जामिनेशन कमेटे के जो बैठेक वो 11 तारीक को साड़ी 11 बजे से नौर्थ हॉल में है जाने कि 11 फेबरवरी को सारे 11 बजे से सारे के सारे एक्जामिनेशन कमेटी में जितने भी सतस्य है यानि वाइस अंसलों से लेकरके एक्जाम कंट्रोर से लेकरके इस डवन से लेकरके स्वई fakulty कि डीम् और जिदने भी ग्यामिनीशन कमेटी के सदस्य है वो सारे उस बैठेक में उपस्थित रहेंगे और ऑनलाइन और ऑफलाइन पे जो पेच आपके फसा हुआ है जो आप इतना दिमाग इस पे लगा रहेंगे उसका नेड़े भी 11 कारी को लगभग साड़े 12 से एक बज़े तक आ जाएगा जो भी नेड़े होगा मैं आपको यहां से बताने का काम करूंगा आप उसके लिए चिंता मत करिए आपके साथ गलत कुछ नहीं होगा आपकी लिए जो बहतर होगा वही किया जाएगा लेकिन इल्हाबाद विस्टेंड है अभी ऑफलाइन परिच्छा पर स्टेंड बना हुआ है क्योंकि online कि उनके पास इतने सारे प्लेटफॉर्म नहीं है नहीं उनके पास ऐसा manufacture है कि online इक जाम इतने बड़े अस्तर पर आयोजित करवा ही जाए क्योंकि पिछले साल उन्होंने एक बार करवा के देखा था उसमें उनका पूरा सिटम फेल हो गया था जैसे भी होगा हम सभी कोसिस कर रहे हैं कि आपकी जो परिच्छाएं वो online हो लेकिन अगर परिच्छाएं आपकी offline होती है तो उसके लिए भी आपको ऐसी सुविधा द करती जाएगी जिससे कि आप वो भी एक्जाम आसानी से दे सके लेकिन अभी कोई ऐसा नेड़े नहीं है और हम लोगों का प्रयास ही है कि आपका एक्जाम online mode पर हो अगर जो भी नेड़े आता है उसके बाद हम लोग अपनी समीकरन अपनी रणनीती बनाएंगे लेकिन से एक्जामिनीशन कमेटी की बैठक है उसी में सारी दूद कदूद पानी का पानी हो जाएगा तो बहुत दिमाग लगानी की आप सकता नहीं है ना ही बहुत परिसान होनी की आप सकता है हम सब इलाबाद विश्य विदा लेके छात रहा हमारी जो उमीदे हैं हमारे जो सप आप पढ़े तो आपके लिए बहुत बहुत होता था थ्याहा निया तरही पड़ाईए पढ़ाई किसे पूरे साल भर बहुत अच्छी आपी क्लाशेज भी चली है वह सब भली भात ही जानते हैं तो जैसा भी हुगा आपके लिए बहुतर निया जाएगा अभी आपके सू बढ़ती जाएगी पैटन भी बतल दिया जा सकता है इतना भी नहीं है क्योंकि जब open book exam होगा तो फिर सारी की सारी चीजें बहुत normal चलेगी बहुत normalization होगा उसमें सारे नंबर एक ही चात्र एक ही चीजे लिखेंगे तो जो भी चीजें हैं मैं आपको बाद में स्पष्ट कर के बताता हूं online का क्या फैदा है offline का फैदा है उससे क्या नुकसान है तो मैं यहां से आपको बताऊंगा बाकी हम लोग पूरी तरीके से online examination को करवाने के लिए पूरता ततपर है और हम लोग लगे हुए है किसी भी तरीके से आपके लिए चाहिए जो भी पैटन हो चाहिए बारा बजे तक बहुत बहुत धनिवाद आपका बहुत बहुत आभार थैंक्यू